बॉड बॉनिंग श्ट्वेंट्स तुड़े विल डिस्कस अबर दो मैटाथीरिया और दो मार्शूपील मैमल्स हम मार्शूपील मैमल्स के बारे में इस तंदारियों के बारे में पाचित करेंगे मेटाथीरिया मेटाथीरिया के मतलब है जो प्रोटोथीरिया से आगे नेक्स्ट मैमल्स जो होते हैं प्रोटोथीरिया के आगे वाले मेटाथीरियन क्यालाते हैं इंट्रोडक्षिन की बात करहें , तो Methacerians include the pouch to mammals without a true placenta जिन में पाउच पाय जाता है , जिन में Marsina Kashm季 पाय जाती है और जिन में वास्टम पाय जाता ऐसे mammals इन उनक भारफ को Methacerians केते हैं होता है ऐसे अनिमल्स को मार्शुपियल्स या मैटाथीरियन केते हैं यह तो शाका हरी होते हैं यह सर्वा हरी होते हैं या रत्रीचर या दिंचर हो सकते हैं एक्वेटिक या अर्वोरियल पेडों पर रहने वाले या बिल बना कर रहने वाले इस्तली अप्राणी हो सकते हैं एयर ब्रीधिंग वार्म लेड़ेड विवी पेरस और पाउच देनिमल्स Memory glands with teats open into the marsupium and allen touch placenta is absent इन में जो memory gland होती हैं वो बिना teats के होती हैं और marsupium के अंदर उपस्ते हैं Allen touch placenta इन में नहीं पाया था Order Marsupelia has 242 species all over the world पूरे संसार में 240 पर जाती हैं पायाती है इनकी marsupials की The marsupials from a distinct group for their anatomical peculiarities इनकी एक अपने इस्थान पर पाएते हैं उसको फर का आ जाता है soft hair पर जाते हैं उसके उपर pinna, external ear is well developed most of the female members possess marsupium, the marsupium is supported by the epipubis and marsupial bones, memory glands are modified cvcs glands or have tits, जब ये वोक करते हैं memory glands होती हैं, जिन पर tits पर जाते हैं, tail is well developed long prehensile and help in balancing when walking, जब ये walk करते हैं to balance बनने का काम करते हैं इन के तेल, a strange specialization is seen in hindfoot the second and third toe are slender and remain enclosed into a sheath of skin and these two together are known as the syndactylus digit which form a sort of two prolonged comb, the fourth toe is the largest and all digits and the close यानि पिछली जुटांग हैं, उनमे जो डिजिट्स हैं, वो combine work करके, और संयूत हो जाती हैं तो ये इसकी टाउं के बारे में था उसके बाद distribution, इसका वित्रण क्या है इसका वित्रण भी discontinuous वित्रण है अगर past की बात करें यानि history की बात करें तो marsupials were universal in distribution during cretasis period and were in keen competition with the placentals cretasis yuk के अंदर placentals से अच्छा खासा इनका प्रितियोगता हुआ करती थी और पूरे संसार के सभी आवासों पाई आते थे but during synojaik era the placentals increased in number at such a rapid rate that the marsupials failed to competition and consequently became exterminated from many parts of the world की उनमें इस प्रकार का competition हुआ से नोजाइक एरा के अंदर आते आते placentals अपने शंख्या में बडोतरी कर ली और marsupials पे competition करके और उसका result यह हुआ कि marsupials ज्यादतर हिस्तों में से गय होगे और ज्यादतर हिस्तों में केवल placentals ही बच रहे today there are 242 species of metatheria confined to the Australian region exception of American oposum American oposum के अलाबा संसार में केवल और केवल Australia में ही marsupials पाई जाते हैं आज की तारिक में जैसे कि यह kangaroo है macropus जिसके अंदर यह female के अंदर यह skin में बनी हुए एक pouch है जिससे marsupial केते हैं जिसके अंदर baby kangaroo यह अपनी सुरक्षित रहता है इसके अंदर anatomical features anatomical features में skeletal system यानि skill पहले skill की बात करें the skull is dicondylic इसमें दो occipital condyles होते हैं इसके इसके बीच में उनके बीच में जो खाच है वो इसपस्ट दिखाए देती है टेंपनी बॉला एपसेंट निजल बोन लार्ज एंड एक्स्पेंड़िड एक्स्टी रियर्ली अटेरियोईड इसमाल सैरिब्रल सर्वाइकल वर्टिबरी आपसेवन जैसे कि इस्तंदारियों में प्लेसेंटल इस्तंदारियों पायती हैं साथ वर्टिवरी पायती हैं गर्दन में और कोडल वर्टिवरी आर्विदा सेवरोन बून के सहित कोडल वर्टिवरी पायती हैं कुवाला और मॉंबैट को छोड़ करके ये इनकी स्कल है जिसका upper zone, lower zone और ये अटलस है, Atlas ने एक सिद्र पही जता है ये Atlas जो छो है , discontinuous पही जती है को सब्सक्राओ करें और नमटर मेंडिबल है जिसके इंदर दाथ , incisors , और ये अंगुलर से जुड़ी हुए है , gef toky की बात करें, vertebral column is divided into five regions, the cervical, thoracic, lumbar, sacral and caudal, cervical vertebrae 7 होती हैं, जिसमें atlas, axis और typical cervical punch, और thoracic vertebrae 13 होती हैं, 13 are thoracic vertebrae provided with ribs, और ribs द्वारा वो connected रहती हैं, लंबर region में साथ vertebrae पाई जिती हैं, devoid of ribs जिसमें कोई ribs नहीं पाई जिती हैं, sacral region में पाँच vertebrae पाई जिती हैं, caudal vertebrae are variable number, अलग अलग संख्या में caudal vertebrae पाई जिती हैं, लेकिन उन सभी caudal vertebrae में several bone पाई जिती हैं, except in colon combat, or atlas is incomplete and is provided with the cartilage in the ventral complete site, ventral incomplete site, जो atlas है, वो incomplete होती है, उसकी ring complete नहीं होती, बीच में से उसमें gap होता है, now digestive system, digestive system of marsupials, dentition, first of all dentition, यानि दन्त विन्यास के स्प्रकार के होता है, dentition is the heterodont, thickodont and monofiodont, excepting large premolars, number of incisors vary, there are 5 upper incisors and 4 lower incisors, dental formula is 5134, oblique 4134, यानि अपर जो में 5134 होते हैं, incisors, canine, premolar, molar, और इसके बाद lower mandible में, यानि लोर जो के अंदर 4134 होते हैं, shape and size of the stomach is very well in kangaro, and the stomach is elongated and circulated, a cardiac gland is present in the phasco laryctus and phasco colomis, a gallbladder is always present, a large sikm is present in herbivores and absent in carnivores, so sikm है, वो carnivore में नहीं पाई आती है, वो herbivore के अंदर ये पाई आती है, प्रजेंट होती है, दात इनके गरतों में धसे हुए रहते हैं, इसलिए थिकोडोंट हैं, और दो वार आते हैं, एक जिवन में एक वार आते हैं, इसलिए मोनोफाइव डोंट हैं, अगर दो वार आते हैं, तो टायोफाइव डोंट होते हैं, हेटरोडोंट यानि अलग अलग बिन बिन प्रकार के होते हैं, इनसाइजर का शेप अलग होता है केना इनगर शेप अलग होता है प्रीमुलर का अलग होता है और मुलर का अलग होता है इस प्रकार से इनको heterodonti ebysm दद्दी दंत विन्यास का जता है now urino genital system इनका जो मूत्र जनन तंत्र वो इस प्रकार से है annal and urinal aperture are enclosed by a common sphincter muscles. Ureter run between the genital duct in both sexes and oviduct remain separate and uterus and vagina are paired and testis or abdominal lie in front of penis and the penis is often bifurcated at the tip and the scrotum lie in front of the penis and the female in two oviducts open separately into the urinogenital sinus so that there are two uteri and two vaginic and clitoris in female may also be double. The anus and opening of the urinogenital sinus is enclosed by a common sphincter. The young ones are born alive in an immature stage seven days after fertilization. Nishishin ke 7 is born alive after fertilization. The youngs are taken by mother in her marsupium where the embryo remains attached to the nipples of the mother. Mother's nipples are attached and are attached to the nipples are attached to the nipples. The youngsac placenta is common in all. All of the marshipials are yoksac placenta and it is constructed structurally very simple and remains functional for a short period. But it is functional for a short period. Like the female reproductive system is shown here. There are two ovaries. Both ovaries have two phallopian tubes. But two phallopian tubes are different from uterine. There are two uteruses in the inside. One uterus left and one right side. And two uteruses are different from the vaginal parts. These are different from female reproductive organs. ؇n , this one is Samjian species. से portion प्राप्त करता रहता है और it will about 235 दिन का लगवग इसका further development होता है जो मार्सुपीम में होता है कंगारू 33 दिन के बुरूने विकास के बाद इन इंफेंट्स को जनम देते हैं और उसके बाद में पाउच में रख लिए जाते हैं प्राइमरी जो ग्लेंड है वो उनको memory ग्लेंड से चिपक जाते हैं और उससे यह portion प्राप्त करते रहते हैं जिसके गंगारू में यह लगवग 9 सफताह का यह जब हो जाता है तो बेवी कंगारू फिर उसके बाद में यह छोटे साइस का इसके अभी हाथ पैर और बाल अगर अभी कुछ नहीं आये यह अंदा भी होता है और बहरा भी होता है सुन नहीं सकता देख नहीं सकता इसमें आखें फंक्शनल नहीं हुई अभी जैसा कि हमें दिखाई दे रहा है इसमें आखें अभी खुली हुई नहीं है लेकिन जैसे जैसे बीबी बढ़ता है वैसे वैसे इसकी ग्रोथ होती है वैसे वैसे इसकी आखें भी उनका आखार बढ़ रहा है और धीरे-धीरे खुलने लगती हैं आख ना कान अभी सिर्थ से चपके हुए रहते हैं लेकिन ये पोशन लगाता प्राप्त करता रहता है मारसुपी में पाइजने वाली जो मेमरी ग्लेंड हैं वो इसके मुझे रहती हैं और कंटिनियस उससे नुट्रिशन प्राप्त होता रहता है अब इसके बाद में ये नौ माहगा हो गया है तो इसकी आखें भी खुलने लगई है और ये इसमें दिखाई भी देने लगा है इसको सुनाई जाती है और जैसे बड़ा प्चा बड़ा हो जैता है तो मार्सोप्यम भी बड़ी हो जाता है और ये जैसे बड़ा बच्चा हो जाता है तो वो मार्शुपियम भी बड़ी हो जाती है विसका आकार में elasticity होती है जब ये बच्चा बड़ा हो जाता है अपने परिपक्व यानि उसका दूसरा जनम हो जाता है तो वो यानि मार्शुपियम को छोड़ करती जब वो जमीन कराता है पहलेवार तो इसका पहलीवार की संसार को देखता है इसके आखें घुली होई देती है इसके कान पहलीवार sound waves को receive करते है लेकिन फिर भी ये परवक्षियं से अपनी बचा फ्रेम करना होता है इसलिए ये वापस सुरक्षा के लिए safety और protection के लिए ये वापस मार्शूपियं में गुझ जाता है तोड़ देर के लिए निकलता है फिर वापस गुझ जाता है इस प्रकार से मदर के पास ही देता है ये बच्चा है तो इस प्रकार से हमने ये देखा कि एक मदर बच्चे को किस प्रकार से उसमें नर्चरिंग करती है Now, Affinities of Marsupelia Marsupelia की Affinities या बंदुताएं विविन प्रकार के वर्वों के साथ में क्या क्या है सबसे पहले Reptilia के साथ में Reptilia के साथ में similarities क्या है यहने Marsupials की Marsupials की similarities यह 4-5 similarities है पहली है उसमें Skull of American Opusum and a Sinodont like Reptilia are similar इनकी जो American Opusum और Sinodont के Marsupial के अंदर चुपाई जने वाली Skull है वे रेप्टाइल से मिलती जूलती है Presence of Alice Phenoid Bula in both दोनों में ही Alice Phenoid Bula पाया जयता है Presence of Epipubic bone and shape like Columella in Reptiles Reptile के Columella से मिलती जूलती एक Epipubic bone पायाती है और Stapis पायाती है Small, Cerebral Hemisphere and Large Olfactory World दोनों में पायाती है Remarkt यह है इसके Conclusively हम यह कह सकते हैं कि यह जो similarities है The similarities are so many, so numerous that the affinity towards the reptilia can be discarded किसी प्रकार की affinity reptilia से Marsupials की नहीं मिलती है इसलिए यह जो हैं वो इतिफाक से मिल गई है जाप्मास similities बाकि dissimilarities बहुत जदा है इसलिए से coincidence कहा जा सकता है बाकि इनमें किसी प्रकार का कोई alignment नहीं है कोई affinities नहीं है Affinities इस प्रोटोथेरिया अब इसके बाद में जो mammalia का पहला उपवर गया है जिसे यह प्रोटोथेरिया केते हैं वह है marsupelia या metatheria से किस प्रकार से मिलता जोता है monotrium से किस प्रकार मिलता जोता है उसकी पहले similarities उसके बाद dissimilarities similarities के इंदर both brain without corpus callosum दोनों के अंदर जो brain पहा जाता है उसमें corpus callosum नहीं पहा जाता दोनों के अंदर cerebrum exposed and simple दोनों में cerebrum यानि पश्च मस्तिस्क है वह exposed होता है और simple होता है साधरन होता है no fossa ovallis in the heart जो inter auricular septum होता है उसके अंदर जो बीच में इचिद्र होता है जिसमें auricles का blood आदान प्रता है उसे auricle fossa केते हैं वह है उसमें नहीं पहा जाता oveduct separate होती है दोनों में marsupial memory glands are more closely related to monotrims marsupial memory gland and monotrims से ज़्यादा मिलती ही होती है बजाए placental के no true alentocorionic placenta and both दोनों में ही alentocorionic placenta नहीं पहा जाता eggs योकी होते हैं segmentation mirror plastic होता है और incomplete tympanic बुल्ला होता है no cervical ribs cervical ribs नहीं पहा जाती है presence of severon bone in the caudal vertebrae in both दोनों के अंदर caudal vertebrae के अंदर severon bone पहा जाती है इसके अलवा dissimilarities बहुत सारी है dissimilarities ये अच्छा है है जैसे पहली dissimilarities teeth on memory glands monotrims में absent होती है जबकि marsupials में present होती है eggling habits Monotrims में पहा जती है mushrooms में नहीं पहा जती है जबकि Paperिल्पल में आदा समय uterine gastricion uterine gastricion monotrims में किसी प्रकार की uteris नहीं पहा जता कोई gestation period नहीं होता flight weight जब कि मॉर्शुपियल्स में आदा समय यूटरायम गेस्टेशन होता है आदा समय मॉर्शुपियल्स उता है इंटर क्लेविकल एंक ephikoroid present होती है मॉनोटरीम्स में और मॉर्शुपियल्स इप्सेंट होती है that there is definitely some relationship between the marsupials and monotrims but they also differ from each other by specialized characters which suggest us to put marsupials separated from the monotrims these are some structures of carnivorous marsupials tasmanian wolf a is this is the tasmanian wolf and this is the tasmanian devil and this is tasmanian tiger and this is the eastern native cat affinities of uteria now the placental mammals are unki metatheria se yani ki marsupials se kya kya similarities in kya kya affinities ho sakti hain wo affinities is prakaar se hain sabse pahle similarities similarities this means susceptible ear or external pinna is present in both placentals as well as in marsupials memory gland with the nipples in both testes in male in scrotal sac and females produce living young in both and obiduct of the females are differentiated into upper fallopian and lower uterine portion viviparasutaintoni and though the with a short uterine gestation period in marsupelia and the memory glands are modified cvcs glands in both groups and testes are scrotal sac in scrotal sac and development of placenta is allendochorionic in and paramils non-nucleated rbc in both dentition thickodont heterodont and type iodont or mono iodont and skull with the distinct stature distinct stature yannis is kubri ke in dao plates hooti hain unki beach ki jo daran ai yoi spust dhiha diha dao kya indar yoi inki affinities hain abh in ke indar differences kiya hai differences वो सारे हैं, dissimilarities वो सारी हैं जैसे, pellets इन में fenestrated होता है marsupials में, जबकि placental में किसी प्रकार की कोई fenestri या कोई छिदर नहीं पाया जाता है tympanic, bulla, incomplete होता है marsupials में, और placental में complete होता है cranium small होती है, और placental में large होती है, teeth, monofired on't होते है प्लेसेंट, marsupials में और placental में, diffired on't होते हैं, incisors, incisors हो more in number marsupials में, जबकि two pair in placentals, angle of lower jaw inflected और placental में straight होता है corpus callosum absent होता है marsupials में, जबकि placental में present होता है true placenta rarely developed marsupials में, और frequently occur in placentals and marsupials में, marsupials में, marsupials में जबकि placental में नहीं पाया दी give birth, immature baby को देते है marsupials, जबकि mature baby को देते हैं placentals embryonic development, half in internal and half external in marsupials, while completely internal in placentals vagina and clitoris, two and two in marsupials and one and one in placentals panis is vifurkitted in two in marsupials and one in placentals thermoregulation not efficient in marsupials and when efficient thermal regulation in placentals distribution restricted to australia, marsupials are only restricted or confined to australian region only while placentals are cosmopolitan and found everywhere in the world the character by which the placentals differ from the marsupials are mostly advanced characters of the placentals over marsupials as the marsupials have many common characters with the placentals we include both of them under the subclass theria, theria includes the metatheria and eutheria it seems that they have diverged at the early stages from the main mammalian stock and all other similarities are due to the parallel evolution so it is better to put them under the separate infraclass metatheria phylogenetic position of marsupials now the phylogenetic position it is obvious that this is first that metatherians are more advanced than the prototherians metatherians are more advanced than prototherians they are more closely related with the eutherian they are more advanced than eutheria but do not belong to the same grade of evolution but they are not the same grade of evolution they are not the same grade of evolution therefore they are put under a separate subclass metatheria while rest of the higher end truly mammals are placed in subclass eutheria sometimes both combinedly called as theria comparative study of the organization of marsupials and placental mammals reveals that the marsupials are second grade mammals and the placentals are first grade mammals and often regarded by the geologist as the transitional step in the evolution of mammals from sinusoid placental aur in marsupials ko second grade ka manha jata hai geologiston ke dwara isme figure gives an idea about the phylogenetic relationship of marsupials with the monotremes and placentals this is unknown reptile stock from which monotremes are originated and pentotherians are the common ancestor of marsupials and placental mammals divergent evolution in marsupials the process of evolution that start from a single point and radiate in different directions is called divergent evolution or adaptive radiation divergent evolution is called in other words adaptive radiation for example australian marsupials have evolved from a single ancestor and diverged into different directions with the different habitats Tasmanian wolf Tasmanian wolf tiger cat banded and teeter marsupial rat kangaroo bombet bandicoot koala marsupial mole and shower glander these are the various metatherians or marsupials which is originated from the common ancestor this is called adaptive radiation in the marsupials and now this is the convergent evolution convergent evolution placental mammals exhibit similarities with their corresponding marsupials such as placental wolves and tasmanian wolves these are the placental mammals and these are the australian marsupials and these are the similarities between the burrowing habits in both antitors both are antitors in some numbat antitor is in marsupial and lesser antitor in the placentals mouse mouse like structure marsupial mouse and this is the real mouse or ratus in the placental mammals in the placental mammals climbers climbers lemur and spotted suscus both are climbers or arboreal inhabit and gliders flying squirrel and flying phalanges and these are the gliders in both and cats ocelot or tiger cat this Tasmanian tiger cat these are the similar in the convergent evolution evolution and this is the wolf and this is the Tasmanian wolf look like look alike this is also called as convergent evolution of placental mammals and australian marsupials this is all about metatherians thank you thank you very much